JEENA KA RAASTA. किसी गांव के पास एक सांप रहता था। वो बड़ा ही तेज था। जो भी उधर से निकलता वो उस पर दौड़ पड़ता और उसकी जान ले लेता। सारे गांव के लोग उससे तंग आ गए। वे उसे रात दिन कोसते। आखिरकार उन्होंने उस मार्ग से निकलना ही छोड़ दिया। गांव का वो हिस्सा उजाड़ सा हो गया। एक दिन एक साधु उस गांव में आए। लोगों ने उस सांप के उत्पात की बात उन्हें सुनाई। गांव वालों की बात सुनकर साधु सांप के पास गए और उसे समझाते हुए कहा, ये जन्म बार बार नहीं मिलता। ऐसा जीना किस काम का कि लोग गालियां दे। सांप ने पूछा, मैं क्या करूं? साधु बोले, तुम हमला करना छोड़ दो, सबके साथ प्यार का व्यवहार करो। सांप ने उनकी बात मान ली। उस दिन से वो खुले मैदान में चुपचाप पड़ा रहता। लोगों को ये मालूम हुआ तो उनका डर धीरे धीरे दूर हो गया और वे इधर से बेधड़क आने जाने लगे। अब गांव के बच्चे वहां इकट्ठा हो जाते और उसके ऊपर ईंट पत्थर मारते, उसके बदन में लकड़ी चुभोते। बेचारा सांप सब कुछ सहन कर लेता। संयोग से एक दिन वही साधु वहां आए। उसकी बुरी हालत देखकर वो चकित रह गए। उन्होंने पूछा, अरे तुम्हें ये क्या हो गया? सांप ने सारा हाल कह सुनाया। सुनकर साधु बोले, भाई मैंने तुझे काटने से रोका था, लेकिन फुफकारने से मना नहीं किया। जो अपने तेज को प्रकट नहीं करता उसे कोई जीने नहीं देता है। सांप ने अब असली बात समझी। उस दिन से उसने फुफकारना शुरू किया। उसकी फुफकार सुनते ही बच्चे दूर भाग जाते। अब उन्होंने उसे सताना छोड़ दिया। सांप काटना पहले ही छोड़ चुका था, इसलिए लोगों ने उससे डरना भी बंद कर दिया था। अब वे चैन से रहने लगे।